चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी Economics की सीरीज चल रही है, इसका पार्ट नंबर 15। अभी तक हम लोग 14 पार्ट देख चुके हैं। अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग प्रीवियस वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ पर एक आई बटन का एक लिंक दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर हमारी पूरी सीरीज आपको मिल जाएगी जो थ्री डॉट के बगल में होता है। इस थ्री डॉट जो आप लोग यहाँ से सब कुछ चेंज कर देना सेटिंग, उसी के बगल में आपको यहाँ पर दिख जाएगा। इस पर क्लिक करिए, इस पर आपको पूरी सीरीज मिल जाएगी। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट पार्ट। अभी तक हम लोग क्या देख रहे थे, हम लोगों ने ये सारे टॉपिक कवर कर लिए। ओके, अब हम लोग ये वाला स्टार्ट करते हैं। यानी कि अभी तक हम लोग देख रहे थे जो आरबीआई है वो अर्थव्यवस्था में तरलता जो कम ज़्यादा करती है, तो उसके पास कोई जादू मंत्र तो होता नहीं जिससे वो ऐसे मंत्र पड़ेगी कम ज़्यादा हो जाएगा तरलता। ओके, इसके लिए वो कुछ टूल्स का उपयोग करती है। किसका उपयोग करती है? टूल्स का, यानी कि उपकरण का उपयोग करती है, जिसे हमने नाम दिया था इंस्ट्रूमेंट का। ओके, तो इन्हीं इंस्ट्रूमेंट के बारे में हम देख रहे थे, जो मौद्रिक नीतियां हैं उन्हीं का ये भाग है। तो हमने इसमें दो भागों में इसको डिवाइड किया था, इसका क्लासिफिकेशन किए थे, नंबर एक ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट और नंबर दो नॉन ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट। और ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट में हमने ये वाला कवर कर लिया है, क्वांटिटेटिव वाला। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वालिटेटिव वाला। ओके, लेकिन इसको स्टार्ट करने से पहले हम लोग ये दो तीन मिनट में रिवीजन कर लेते हैं। रिवीजन मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। देखिए, आप पढ़ते हैं, आप वीडियो लेक्चर देखते हैं, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको रिवीजन करना। अगर रिवीजन नहीं कर पाएंगे ना, रिवीजन नहीं करेंगे तो आपकी कनेक्टिविटी नहीं बनेगी, कनेक्टिविटी नहीं बनेगी तो आप क्वेश्चन की डिमांड नहीं समझेंगे और क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाएंगे। चलिए हम लोग दो मिनट में देख लेते हैं। जैसे हम लोगों ने देखा था सीआर और एसएलआर क्या है, इसमें मैं आपसे कुछ क्वेश्चन करूंगा, इन क्वेश्चन के आंसर भी आपको देने हैं। जैसे मैं पूछूंगा सीआरआर और एसएलआर क्या है, तो आपको बोलना है बैंक की कुल जमा राशि का एक हिस्सा है। बैंक की कुल जमा राशि होती है उसका एक हिस्सा है। ओके, और देखिए जो सीआरआर वाला हिस्सा होता है, मैंने आपको बताया था सीआरआर वाले हिस्से को बैंक किसके पास रखती है, आरबीआई के पास रखती है। और किस रूप में रखती है, नगद रूप में। इस बारे में हम लोग बहुत अच्छे से बात कर चुके हैं, इसीलिए सारी वीडियो हम टाइम टू टाइम देखते रहिए, वरना आप पीछे होते रहेंगे। ओके, और हमने बात की थी जो एसएलआर है, इसको बैंक किसके पास रखती है, अपने पास ही रखती है। किसके पास रखती है, अपने पास ही रखती है, और इसे किसी भी रूप में रख सकती है। अगर वो कैश में रखना चाहती है तो रख सकती है, अगर वो सोने के रूप में रखना चाहती है तो रख सकती है, अगर वो अदर फॉर्म में रखना चाहती है जैसे कि गवर्नमेंट सिक्योरिटी हो गई या फिर अदर सिक्योरिटी हो गई, उनके फॉर्म में रखना चाहती है तो वो रख सकती है। ओके, इसी तरह ओएमओ क्या है, ओएमओ के तहत एक उपकरण है जिसके माध्यम से आरबीआई तरलता कम ज्यादा करती है, और इसमें क्या करती है, वो सरकारी प्रतिभूतियां जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है इनको बेचती है और खरीदती है। ओके, बेचती है और खरीदती है, इसके माध्यम से वो क्या करती है, अर्थव्यवस्था में तरलता को कम ज्यादा करती है। अब मैंने इसको बताया था जब ओएमओ में आपको बता रहा था, इसी के साथ मैंने अदर टूल के बारे में बताया था, एक अदर टूल के बारे में बताया था जो इससे काफी मिलता जुलता है। देखिए ओएमओ में क्या होता है, इस पर जो ब्याज होता है, इस पर जो ब्याज देना होता है वो कौन देती है? गवर्नमेंट देती है ना। लेकिन मैंने एक और टूल बताया था जिस जिस पर ब्याज आरबीआई देती है। उस टूल का नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ये जरूर से जरूर बताना है, मैं चेक करूंगा कौन लोग इसका आंसर दे रहे हैं। ओके, अब हम लोगों ने बात की थी bank rate, repo rate, reverse repo rate और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। ये क्या है? ये चारों क्या है? एक ब्याज दर है। क्या है? एक ब्याज दर है। इस पर क्या होता है, जो आरबीआई होती है वो ऋण देती है और लेती है। केवल ये है जिस पर आरबीआई एक तरह से पैसा लेती है और सब पर देती है। ओके, बैंक रेट क्या है? चलिए हम बैंक रेट की बात कर लेते हैं। बैंक रेट एक ब्याज दर है। मैं आपसे पूछ रहा हूँ बैंक रेट क्या है, तो आपको बोलना है बैंक रेट एक ब्याज दर है जिस पर आरबीआई, जिस पर आरबीआई बैंकों के लिए ऋण देती है। कौन सा रेट? हम लोगों ने बात की थी लंबी अवधि का ऋण देती है। ओके, लेकिन वर्तमान में बैंक रेट का जो बैंक रेट है इसका यूज नहीं करती है आरबीआई, और इसमें लंबी अवधि का ऋण दिया जाता था। अब हम लोगों ने बात की थी अगर वो इसका यूज नहीं करती तो हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं, तो इसका यूज अब वो सिर्फ आधार के रूप में करती है, यानी कि जब बैंक होती है वो अपना, जैसे वो आरबीआई कहती है आपको सीआरआर और एसएलआर इतना रखना है और बैंक नहीं रख रही, उसकी बात नहीं सुन रही है, तो उस पर क्या लगाएगी? जुर्माना लगाएगी। तो जुर्माना का कोई ना कोई तो आधार होना चाहिए ना, वही आधार क्या है? बैंक रेट है। हम लोगों ने इस पे बहुत विस्तृत में बात की थी, मैंने सेपरेट लेक्चर बनाया इसके बारे में। अब हम लोग देखते हैं रिपो रेट। रिपो रेट क्या है? देखिए रिपो रेट अच्छे से समझिए क्योंकि वर्तमान में इसी का यूज होता है। रिपो रेट क्या है? जब आरबीआई, जब आरबीआई कम अवधि का ऋण देती है, किसको? बैंक को देती है कम अवधि का। और हमने रिपो रेट को दो भागों में बांटा था, ओवरनाइट रिपो और टर्म रिपो। ओके, इसी तरह रिवर्स रिपो क्या है? जब बैंक, इधर बैंक किसको दे रही है? आरबीआई को दे रही है। ओके, और मैंने इसमें बताया था कि प्रतिभूतियां नहीं गिरवी रखनी होती है। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक तो हो गया, मैंने यहाँ पर पूछा था कि ओएमओ से रिलेटेड कौन सा दूसरा टूल है। ओके, और एक क्वेश्चन यहाँ पर है, एक क्वेश्चन मैं आपसे और पूछ रहा हूँ जिसका आपको आंसर देना है। जब रिवर्स रिपो के तहत बैंक आरबीआई को जब लोन देती है तो आरबीआई को क्या प्रतिभूतियां गिरवी रखनी होती है, ये आपको बताना है यस या नो में। आपको यस या नो में बताना है। तो क्वेश्चन दोबारा से सुन लीजिए कि रिवर्स रिपो के तहत जब बैंक आरबीआई को लोन देती है यानी कि पैसे देती है तो आरबीआई को क्या प्रतिभूतियां रखनी पड़ती है बदले में, ये आपको आंसर देना है यस या नो में। और क्वेश्चन नंबर तीन है, इसका भी आपको आंसर देना है कि रिपो रेट या फिर मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी है, इसके तहत कितनी वैल्यू के बराबर, जो वैल्यू है वो कितनी होनी चाहिए प्रतिभूतियों की, वो आपको वैल्यू बतानी है। जितना वो लोन लेती है उसका कितना परसेंट गिरवी रखना पड़ता है, यानी कि एक तरह से देना पड़ता है सिक्योरिटी के रूप में, तो वो आपको परसेंटेज बताना है, कितना परसेंटेज है वो आपको बताना है। ओके, और साथ में क्या है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, ये क्या है, इसमें भी आरबीआई आरबीआई बैंक को लोन देती है। हम लोगों ने ये लास्ट वीडियो में भी बात की थी, लेकिन कौन सी बैंक को? ओनली कॉमर्शियल बैंकों को। कौन सी? ओनली कॉमर्शियल बैंक होती है, उन्हीं को लोन देती है, और सिर्फ और सिर्फ 24 घंटे के लिए, सिर्फ और सिर्फ 24 घंटे के लिए। देखिए हमने रिवीजन कर लिया, कितनी जल्दी कर लिया। अगर आप लोग अच्छे से प्रीवियस वीडियो सभी देखे होंगे तो आप लोग 2 से 3 मिनट में रिवीजन कर लेंगे इसी तरह। ओके, चलिए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। हम लोग देखते हैं क्वांटिटेटिव वाला कि क्वांटिटेटिव टूल्स कौन से होते हैं। दूसरा इसको स्टार्ट करते हैं। चलिए, इसको बोलते हैं गुणात्मक उपकरण, इसको बोलते हैं गुणात्मक उपकरण। जैसे मैंने आपको बताया था, जब ये वाले उपकरण है ये अर्थव्यवस्था को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, तब आरबीआई को मजबूरी में किसका उपयोग करना पड़ता है? गुणात्मक उपकरणों का उपयोग करना पड़ता है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट। ओके, अब इसमें क्या करती है, देखिए इसमें इनडायरेक्टली रूप से वो क्या कर रही है, एक तरह से बैंक से संवाद कर रही है। ओके, लेकिन इसमें डायरेक्ट वो कहती है बैंक से, वो क्या कहती है, नंबर एक, पहले जब बैंक जाती है सिर्फ समझाती है, बैंक से कहती है, कहती है आपकी कुछ नैतिक जिम्मेदारियां हैं, एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप ऐसा ना करो वरना अर्थव्यवस्था है वो खराब हो जाएगी। ओके, तो पहले वो सिर्फ जाकर के समझाती है कि आपकी कुछ नैतिक जिम्मेदारी है, जैसे कि मम्मी पापा आपको समझाते हैं पहले कि बेटा ऐसा ना करो, अच्छे से काम करो, है आपकी नैतिक जिम्मेदारी है कि अच्छे से पढ़ना। ओके, फिर भी आप नहीं मानते हैं तो वो बैंक भी, जब आरबीआई है वो बैंक को समझाती है, पहले क्या करती है, पहले कुछ उसकी जो नैतिक जिम्मेदारी है वो समझाती है, बैंक फिर भी नहीं मानती है, फिर आरबीआई क्या करती है, चेतावनी देती है बैंकों को, जो बैंक्स होती है उनको चेतावनी देती है, वार्निंग देती है। अब वार्निंग देने पर भी नहीं मानती है तो आरबीआई क्या करेगी, जुर्माना लगा देगी। आरबीआई क्या करेगी, बैंकों के ऊपर पेनल्टी लगाएगी, जुर्माना लगाएगी, और जुर्माना लगाने पर भी वो नहीं मानेगी, जुर्माना भरती रहेंगी, तो वो क्या करेगी, नया नियम ही ला देगी, मतलब नया नियम बना देंगी, उन नियम के अनुसार उन्हें फिर चलना ही चलना है। ओके, नहीं चलेंगी तो वो बैंक बंद कर दी जाएगी। तो आपको समझ में आ गया क्वांटिटेटिव में क्या होता है, क्वालिटेटिव में क्या होता है। क्वालिटेटिव में वो डायरेक्ट बात करती है, बैंक से आकर के डायरेक्ट बोलती है कि आपकी कुछ एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपको ऐसा करना है, नहीं तो हमारे देश की अर्थव्यवस्था है वो खराब हो जाएगी। और दूसरी वो क्या करती है, जाकर के वार्निंग देती है, जैसे मम्मी पापा नहीं आपको वार्निंग देते हैं, पढ़ लो बेटा वरना तुम्हारी मार लगेगी। ओके, और नहीं मानोगे तो आपको पेनल्टी भी लगेगी कि अब भाई पेनल्टी के रूप में कुछ भी हो सकता है, आर्थिक भी हो सकता है और आपको सजा भी हो सकती है, हो सकता है आपकी मार भी लगे। ओके, जैसे बचपन में लगती थी मम्मी बहुत मारती थी। ओके, और दूसरा क्या, वो नया नियम बना सकती है। कैसे, वो कहेगी सिर्फ आप किस, मतलब जो भी उपभोक्ता है, उपभोक्ता है उसको कितना ऋण, कितना ऋण जाना चाहिए और किस ब्याज दर पर, किस ब्याज दर पर। इसका क्या मतलब हुआ, जैसे वो क्या देगी अर्थव्यवस्था, उसे लग रहा है कि एक सेक्टर है वो बूम अप नहीं कर रहा है, वहां पर पैसा नहीं जा रहा है, जैसे कृषि क्षेत्र है यहाँ पर ही पैसे डूबने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, तो बैंक होती है इस सेक्टर में पैसा कम देती है, जिसे हम रखते हैं प्राइमरी सेक्टर में। देखिए primary sector, secondary sector, tertiary sector क्या होते हैं इस बारे में भी हम बात करेंगे बहुत ही विस्तृत में, पहले आप इसको समझ लीजिए, वो एक अलग टॉपिक है। ओके, तो जो प्राइमरी सेक्टर है वहां पर बैंक के पैसा देने से कतराती है क्योंकि उन्हें यहाँ पर घाटा होने का चांसेस बहुत ज्यादा रहता है। तो आरबीआई क्या करेगी, उसे लगेगा कि ये सेक्टर है नीचे जा रहा है, तो वो क्या कर देगी कि इसमें पचास परसेंट या चालीस परसेंट तीस परसेंट आपको देना ही देना है, शेष आप जहां देना चाहते हैं दे सकते हैं। और किस ब्याज दर पर, वो कह देगी आपको इस सेक्टर में सिर्फ छह परसेंट ब्याज दर पर देना है। तो क्या होगा, बैंक के लिए मजबूरी है कि वो इतने पर देगी ही देगी, नहीं देगी तो वो आरबीआई के अगेंस्ट आ रही है, अगेंस्ट आ रही है, तो उसे उसकी बैंक बंद कर दी जाएगी। ओके, तो आप लोग समझ गए। अब हम लोग बात करेंगे नॉन ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट की, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं आपको ये नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा और काफ़ी फनी तरह से बताऊंगा कि आप इसे कभी भी नहीं भूलने वाले। ओके, तो चलिए मैं इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ। इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अभी मेरा चैनल थोड़ा नया है तो थोड़ा सपोर्ट करिए, मैं आपका सपोर्ट करता हूँ, आप मेरा सपोर्ट करिए।